Hello and welcome दोस्तों, मैं अंश और आपके अपने यूट्यूब चैनल Always Study में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं टॉप 25 जीके के क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, जीके क्वेश्चन हम लोग पढ़ने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छे, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये जीके प्रश्न। अगर आप और जीके प्रश्न देखना चाहते हैं, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पे जीके प्रश्न का एक जो है पूरा प्लेलिस्ट होगा, उसमें बहुत ज़्यादा ज्ञान भरा होगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं। पहले से अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करिए, क्योंकि मैं लास्ट में आपको एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको मुझे कमेंट करना होगा। लेकिन अगर आपको उसका जवाब नहीं पता है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग नोट भी बनाते हैं। जैसे कि मैंने आपको हर वीडियो में बताया है कि आप नोट ज़रूर बनाया करिए। नोट बनाते हैं, अगर आपको पता नहीं है क्वेश्चन, लास्ट में आपको क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आपको उसके बारे में नहीं पता है, क्वेश्चन नहीं पता है, आंसर उसका नहीं पता है, तो आपको क्या करना है, मेरा डिस्क्रिप्शन चेक करना है, वहाँ से आंसर आप लिख सकते हैं। अगर आपको उसका आंसर पता है कमेंट करिए दोस्तों, या कमेंट में बहुत लोग कमेंट करते हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इस वीडियो में ओनली Study है। तो हम लोग पढ़ते हैं साइंस यानी कि जीके क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? इसका आंसर है हिरण। जो हिरण होता है आप सभी जानते होंगे, उसकी जो है सबसे बड़ी आंखें होती है और ये स्तनधारी प्राणी है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है, तो वो है संयुक्त राज्य अमेरिका। जो संयुक्त राज्य अमेरिका है आज कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या है दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो वो है विद्युत, ठीक है। जो विद्युत होता है उसके उद्योग, उसके उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। अभ्रक क्या है? एक तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया? जो विद्युत प्रेस है जिसे आप कपड़ा वपड़ा प्रेस करते हैं, उसका आविष्कार किसने किया? बिजली से जलता है, तो उनका नाम है हेनरी सीले ने। तो हेनरी सीले ने विद्युत प्रेस का आविष्कार किया। नोट्स जरूर बनाते रहिएगा क्योंकि वो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्यों? क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है। ये है जनरल साइंस, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, फिर से एक बार इसको देखते हैं। प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है, इसीलिए प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है। नोट्स बनाते रहिए, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, आपको इसमें से बहुत ज़्यादा प्रश्न पता भी होंगे, पता है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और आप कमेंट में ये भी बता सकते हैं आपको कितना ज़्यादा जो है, आपको कितने आंसर पहले से पता थे।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक वो तो बढ़ता है, तो जब दाब हमारा बढ़ता है तो जल का क्वथनांक भी बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? तो यह न्यूटन का तीसरा नियम है। न्यूटन ने तीन नियम दिए थे, यह न्यूटन का तीसरा नियम है कि जब अगर आप कोई काम करेंगे, कोई क्रिया करेंगे तो वो प्रतिक्रिया भी होगी। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, अच्छा सा फनी सा उदाहरण देता हूँ। आप किसी को एक थप्पड़ मारिए तो थप्पड़ उसके गाल पे भी लगेगा और आपके हाथ पे भी थोड़ा बहुत लगेगा। तो ये होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तांबा यानी कि कॉपर का शत्रु तत्व है, ये है गंधक, ठीक है। गंधक जो है तांबा यानी कि कॉपर का शत्रु तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका ये शायद आपको पता होगा, नहीं पता तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप सभी इसको जानते होंगे। उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है, क्यों? ठीक है, तो जब सूर्य उगता है या डूबता है तो वो लाल प्रतीत होता है। अगर आप कहीं गाँव में या शहर वहर में रहते हैं, छत पर जाइए, इस समय तो लॉकडाउन है, शाम को आराम से अच्छे से नज़ारा ले सकते हैं छत पर जाके, बाहर मत निकलिएगा। तो क्यों होता है लाल प्रतीत? तो होता है लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम हो जाता है उस समय, जब सूर्य डूबता है या उगता है तो लाल का प्रकीर्णन, लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की? तो होता है हेनरी बेकल ने। वहाँ पे हेनरी कौन थे दोस्तों? यहाँ पे विद्युत प्रेस का आविष्कार किया था हेनरी सीले ने। और यहाँ पे नीचे आप देखिए, यहाँ पे जो अभी एक प्रश्न आया है, रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी हेनरी बेकल, बेकरल ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको एक बार फिर से आप देख लीजिएगा। हेनरी बेक, बेकरल ने रेडियो एक्टिविता की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो समतल दर्पण एक दूसरे से 60 अंश के कोण पर झुके हुए हैं, इनके बीच रखी एक गेंद के बने प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी? वो होगी पाँच, ठीक है। आप देख सकते हैं, रखे समतल दर्पण रखे साठ कोण झुका के आप देख सकते हैं पाँच बनेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? तो वो बर्ताव करता है एक अवतल लेंस की तरह, ठीक है, अवतल लेंस की तरह वो बर्ताव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई का मात्रा समान होती है? तो वो है विशिष्ट गुरुत्व की जो है इकाइयों की मात्रा समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर प्रति सेकंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होता है? तो उसके दुगने यानी कि आठ मीटर प्रति सेकंड से। नेक्स्ट देखते हैं, कारों, ट्रकों और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है? जो शीशा होता है जिसमें पीछे की तरफ सब दिखता है तो उसमें लगा होता है अवतल दर्पण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले एक बार इसको फिर से देखेंगे। उत्तल दर्पण जो होता है वो ड्राइवर के सीट के बगल में लगा होता है जिससे हम लोग पीछे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं तो वो होते हैं उपधातु, ठीक है, उपधातु वो होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? ये हैं थियोफ्रेस्टस, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो इसको जरूर से याद रखिएगा। वनस्पति विज्ञान के जनक ये हैं थियोफ्रेस्टस।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल अधिक होगी? तो वो है इस्पात में, ठीक है, जो इस्पात होता है उसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाया खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का कोणीय वेग तो वो बढ़ जाएगा, ठीक है, वो बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब मानिए चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर सुनाई देगी या नहीं? तो इसकी आवाज़ पृथ्वी पर नहीं सुनाई देगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने के कारण यह पलायन वेग जो होता है वहाँ पलायन वेग से चल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार मीटर, सॉरी चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल, उसका आवर्तकाल दो परसेंट बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है तो झूले का आवर्तकाल, वो आवर्तकाल जो होगा अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है। फिर से मतलब यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव है? तो यह संभव काहे है, मतलब क्यों है? अनुनाद के कारण। से क्या ज्ञात करते हैं? तो वेंचू में, वेंचुरीमीटर से जल के प्रभाव की दर को ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आप लोग सोच रहे होंगे मैंने आपसे लास्ट में ये वाला क्वेश्चन नहीं पूछा, मतलब लास्ट में मैंने कहा था आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, तो वो क्वेश्चन जो है कमेंट में है। अगर आपको पता है वो वाला क्वेश्चन, या डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, मैं वहाँ पे उसका क्वेश्चन दिया है, उसका आंसर भी दिया है, पर कमेंट में भी उसका दिया है, तो आप वो वाला बताइएगा क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा सरल है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नए हैं तो शेयर भी कर दीजिए इस वीडियो को, क्योंकि इसमें Study के अलावा कुछ भी नहीं है। मिलते हैं अगली वीडियो में, thanks for watching.